Rich Dad Poor Dad में रॉबर्ट कियोसाकी कहते हैं कि अमीर आदमी इसलिए अमीर होता रहता है क्योंकि वो हमेशा एसेट्स में इन्वेस्ट करता है और गरीब आदमी और गरीब इसलिए होता रहता है क्योंकि वो लाइबिलिटीज में ही हमेशा इन्वेस्ट करता है। एग्जाम्पल के तौर पे अमीर आदमी और गरीब आदमी दोनों को गाड़ियां लेनी है। समझदार अमीर आदमी है, अपने पैसों को पहले एसेट्स में, स्टॉक्स में, इन्वेस्टमेंट्स में डालेगा और फिर वहां से उसका पैसा ग्रो होगा। मान लीजिए उसने पैसा अपना रियल एस्टेट में डाल दिया, रियल एस्टेट अप्रिशिएट हो रही है तो उसका पैसा भी अप्रिशिएट हो रहा है। उस रियल एस्टेट को रेंट में देकर के जो रेंटल इनकम आती है उस रेंटल इनकम से वो गाड़ी की ईएमआई पे करता है और गाड़ी लेता है। वहीं पे एक ऐसा आदमी जिसके पास पैसे नहीं है वो ईएमआई देकर के गाड़ी खरीदता है और ईएमआई जब आप देते हो तो जितने की गाड़ी है उससे कहीं महंगी गाड़ी आपको मिलती है। एक्चुअली जितना पैसा आपकी जेब से जाना चाहिए था उससे भी कहीं ज्यादा पैसा जाता है और आप ईएमआई के बोझ के तले दबे रहते हो। रॉबर्ट कियोसाकी कहते हैं हमेशा ऐसे एसेट्स में पैसे इन्वेस्ट करो जो आपके लाइफस्टाइल एक्सपेंसेस का टेक केयर कर पाएं। लाइफस्टाइल एक्सपेंसेस पे पैसे मत खर्च करो। तो क्या आपका खर्चा महंगे टीवी, फ्रिज, गाड़ी, मोबाइल, कपड़ों में जा रहा है या फिर ऐसे एसेट्स में जा रहा है जो एसेट से रिटर्न जो आएगा उससे आपके लाइफस्टाइल एक्सपेंसेस चलते रहें। मर्जी है आपकी, आखिर लाइफ है आपकी।